सत्तर लोगों की विधान सभा में 61 लोगों के पास जनम प्रमान पत्र नहीं है साबित करने के लिए कि हम इस देश के नागरिक हैं और अगर आप हिंदू हो तो आपसे पूछा जाएगा पाकिस्तान से आये हो अगर आप कहोगे हाँ पाकिस्तान से आया हूँ तो आपके सारे कागस बना देंगे आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा आपको नागरिकता दे दी जाएगी अगर आप कहोगे नहीं मैं हिंदूस्तान में पैदा हुआ हिंदू तो कहेंगे आपके कागस नहीं बनाएंगे कि आपको detention Center में भीज दिया जाएगा बताओ भारत में पैदा हुई हिंदू अ है यह कानून मैं जितना पढ़ता हूं मुझे समझ नहीं आता कि ये कानून पाकिस्तान के हिंदूों के लिए है और लिदोस्तान के हिंदू के खिलाफ है हिंदुस्तान के हिंदूओं को ये कहा जा रहा है जिसके पास कागज नहीं होगा और अधितर के पास कागज नहीं होगा 90% से जादा है लोगों के पास कागज नहीं होगा उनको कहा जाएगा कि तुम बोलो कि तुम पाकिस्तानी हो जब हमारे सामने जनता की रियल समस्याइं हैं, उन समस्याओं को बाजू करके अगर हम एक कालपनिक समस्या पैदा कर दें और सारा देश उसके अंदर उलज जाए और सारे देश के अंदर उसको लेके हाहाकार मची हो तो मुझे नहीं लगता ये देश हिट की बात है इससे देश की प्रगती नहीं हो सकती इससे अपने बच्चों को नौकरी नहीं मिल सकती सारा देश इस ताइम CA, NRC, NPR इसने ये कहा, उसने ये कहा नागरिक्ता साबित करनी पड़ेगी कि क्यूं इससे किसका फाइदा हो रहा है इससे देश आगे कैसे बढ़ेगा मेरी तो ये समझ के बाहर है एक ये मैं TV डिबेट्स में भी देखता हूँ और कई बार कई लोग ये कह रहे हैं अब ये अभी तो NRC का ड्राफ्टी नहीं आया NRC तो होने ही नहीं वाला अध्यक्ष मौदे 20 जून 2019 को राष्ट्रपती श्री कोविंद जी ने दोनों सद्रों को जो जॉइंट एड्रेस किया था उसमें उन्होंने साफ साफ कह था उन्हीं के शब्द मैं इस्तिमाल कर रहा हूँ मेरी सरकार ने ये तै किया है कि NRC को प्राथमिक्ता के आधार पे अमल मिलाया जाएगा तो राष्ट्रपती तो इस देश के सरवच अथॉरिटी है अगर राष्ट्रपती ने कहा है कि NRC को लागू किया जाएगा तो NRC को लागू किया जाएगा हमारे देश के मानिय ग्रहमंत्री जी ने 10 दिसंबर को संसद के अंदर स्टेटमेंट दिया था हम इस पर उन्ही के शब्द में इस्तिमाल कर रहा हूँ 10 दिसंबर को मानिय ग्रहमंत्री जी ने संसद में कहा था हम इस पर बिलकुल साफ हैं कि NRC तो इस देश में होकर रहेगा राष्टपती जी ने कह दिया मानिय ग्रहमंत्री जी ने कह दिया तो फिर बचा क्या अब ये कियरे है वही CA अलग है NPR अलग है NRC अलग है आपके कहने से तो नहीं होगा अभी डिप्टी सीम साब ने बड़े अच्छे से एक्स्प्लेइन कर दिया कि कानून के अंदर किस तरह से ये सारे कानून एक दूसरे से इनका रिष्टा है NPR तो 2010 में भी हुआ था तब तो कोई अफरा तफरी नहीं बची NPR तो इन्हीं की सरकार ने 2015 में आने के बाद भी किया था तब तो अफरा तफरी नहीं बची अब अफरा तफरी क्यों मच रही है अब अफरा तफरी इसलिए मच रही है क्योंकि मानिया ग्रहमंत्री जी ने खुद समझाया है और उन्हीं के शब्दें उन्होंने कहा कि क्रोनोलोजी समझने की कोशिश कीजिए ये उनके शब्द है पहले C.A. आएगा फिर N.P.R. आएगा और फिर N.R.C. आएगा उन्होंने खुद कहा है मानिय ग्रहमंत्री जी ने कि तीनों चीज़े इंटरलिंग दें हम नहीं कह रहे हैं मैं आज एक एक शब्द वो बोलूँगा जो केंदर सरकार की किसी ना किसी आथारिटी ने कही या कानून में लिखी हुई है अब लोगों के अंदर चिंता इसलिए है कि इस पिछले पांच साल के दोरान लोगों ने आसाम के अंदर डिटेंशन सेंटर में क्या हुआ आसाम में N.R.C. हुआ आसाम में N.R.C. होने के बाद 19 लाख लोगों को सिटिजन नहीं है ये घोशित कर दिया गया और उनको डिटेंशन सेंटर में भीज दिया गया उनको जेल में भीज दिया गया और उन जेल में उन लोगों का क्या हल हुआ ये सारे देश ने देखा इसलिए अब देश के अंदर इस बात को लेके चिंता है कि कहीं मेरा नाम भी तो नर्सी में इसे गायब नहीं हो जाएगा कहीं मैं भी तो डिटेंशन सेंटर में नहीं चला जाओंगा अब इसका प्रोसेस क्या है इसका प्रोसेस ये है कि ये सेंटरल गॉर्वर्मेंट का कोई नहीं कई अफसर आपके घर आएगा आपको कहा जाएगा जैसे अभी उपमुख्यमंत्री जी ने कहा कि आप अपनी नागरिक्ता साबित कीजिए आप अपने कागस दिखाईए अगर आप अपने कागस दिखा दोगे तो चाहे आप हिंदू हो चाहे आप मुसल्मान हो चाहे आप किसी भी धरम के हो आप नागरिक हो गए और अगर आप कागज नहीं दिखा पाओगे तो अगर आप मुसल्मान हो तो आप सीधे डिटेंशन सेंटर में जाओगे और अगर आप हिंदू हो तो आप से पूछा जाएगा पाकिस्तान से आये हो अगर आप कागज बना देंगे आप से कुछ नहीं पूछा जाएगा आपको नागरिक्ता दे दी जाएगी अगर आप कागज नहीं मैं हिंदूस्तान में पैदा हुआ हिंदू हूँ तो कहेंगे आपके कागज नहीं बनाएंगे आपको detention center में भेज दिया जाएगा बाताो भारत के छिंडों ने क्या कसूर कर दिया जी बारत में पैदा हुए एक बारत ये कानून मैं जितना पड़ता हूं मुझे समझ निया आता कि ये कानून पाकिस्तान के हिंडूों के लिई है और हंदुस्तान के हिंडू के खिलाफ है हिंदुस्तान के हिंदुओं को ये कहा जा रहा है जिसके पास कागज नहीं होगा और अधिक्तर के पास कागज नहीं होगा 90% से जादा है लोगों के पास कागज जाएंगे हम नहीं बोल सकते हम पाकिस्तानी हैं यह कैसा कानून है यह कैसी सरकार है यह कैसी आजाद भारत जिन लोगों ने आजादी के लिए लड़ाई की थी उन्होंने सपने में नहीं सोचा था 15-17 साल के बाद ऐसा टाइम आएगा जब देश की सरकार कहेगी जब रस्टी कहेगी बोलो तुम पाकिस्तानी हो नहीं तो तुमको डिटेंशन सेंटर में भेजेंगे जो जो बोल देगा मैं पाकिस्तानी हूँ मैं इसको नागरिक्ता दे दी जाएगी जो कहेगा ना मैं हिंदुस्तानी हों लेकिन में पस कागज नहीं है उसको डिटेंशन सेंटर में भेज देंगे ये कैसा कानून है एक गलत फहमी फैली हुई है बहुत लोगों मैं जब बात करता हूं लोग कहते हैं ना जी वो हिंदुस्तानी हों को तो हिंदूओं को तो नागरिक्ता मिल इनरसी में धर्म के अधार पे कोई कारिवाएं नहीं होगी इस देश में जो कोई भी इनरसी के तहत इस देश का सिटिजन नहीं पाया जाएगा उसे इस देश से निकाल दिया जाएगा तो एनरसी सिर्फ मुस्लिम के लिए है ये कहना ठीक नहीं है ये ग्रैम अंतरी जी कह रहे हैं वो खुदी कह रहे हैं कि हिंदू के खिलाफ भी है मुसल्मानों के खिलाफ तो जो जो हिंदू इस गलत फैमी में हैं कि उन लोगों को इसके अंदर सिटिजन अगर उनके पास आगज नहीं हैं अगर वो एफिडेविट पर ये लिखके देंगे कि मैं पाकिस्तानी हूं तब ही नागरिक्ता मिलेगी जो ये लिखके देंगे जो ये नहीं लिखके देंगे मैं एफिडेविट नहीं देंगे कि मैं पाकिस्तानी हूं उनको नागरिक्ता नहीं मिलने वा ब्राइमंत्रीजे का बयान सुना पारलेमंट के अंदर पारलेमंट में उन्होंने साफ कर दिया न्पी आर के तहत जो एन पी आर की एकसरसाईज शुरू हो रही है एक अप्रेल से उसमें डॉक्युमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे उन्होंने ये नहीं कहा कि NRC में डॉक्यमेंट्स नहीं बांगे जाएंगे NPR में डॉक्यमेंट्स नहीं बांगे जाएंगे NPR में information collect की जाएगी उस information के आधार पे बाद में NRC होगा तो कई लोग ये कह रहें जी NRC का draft तो आ जाने दो बाई सार्फ जब चिडिया चुप गई खेत वो क्या कावत है अब पच्ताए होत क्या जब चिडिया चुप गई खेत अगर अभी NPR हो गया तो उसके बाद कुछ नहीं बचेगा फिर फिर तो NRC होके रहेगा NRC तो हो नहीं है राष्टपती जी ने कहा दिया NRC होगा ग्रहमंत्री ने कहा दिया NRC होगा NRC तो हो गई होगा और NRC कैसा होगा वो इस किताब में लिखा हुआ है तो अब इसमें कोई दोराए नहीं बचिये तो डॉक्यूमेंट्स तो कल का उनका जो स्टेटमेंट है उन्होंने कहा है कि NPR में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे उन्होंने ये ने कहा NRC में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे NRC में तो डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे और NRC में कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे ये भी ग्रहमंत्री जी का स्टेट्मेंट है 17 दिसंबर को अमित शाजी ने टाइम्जनाओ को इंट्रिव्यू दिया था टाइम्जनाओ की इंट्रिव्यू करने वाली ने पूछा उन से क्या आधार कार्ड माना जाएगा क्या वोटर कार्ड माना जाएगा उनोंने का आधार वोटर कार्ड से नागरिक्ता तैंust नहीं होती है जी, आधार का अलग परपज होता है. ये डॉक्भुमेंट्स नहीं माने जाएंगे, डॉक्भूमेंट्स कौन से माने जाएंगे, वो जुब् भी डिप्टी सीम साब ने बता दिया, केवल और केवल एक ही डॉक्यमेंट माना जाएगा किसी भी सरकारी एजंसी द्वारा जारी किया गया बर्थ सर्टिफिकेट जनम प्रमान पत्र किसी भी सरकारी एजंसी द्वारा सर्व स्कूल वाला स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट होता था वो नहीं चलेगा मिनिसिपैलिटी का चलेगा या पंचायत का चलेगा इसके अलावा कोई नहीं चलेगा मेरे पास भी नहीं है मेरे पास भी नहीं है दिल्ली के मुख्य मंतरी के पास भी जनम प्रमान पत्र नहीं है थाबित करने के लिए मैंने आज सवेरे अपनी बीवी से पूछा मेरी बीवी के पास भी नहीं है मेरे माबाप के पास भी नहीं है हमारे घर में छे आदमी है मैं मेरी धरम पत्नी मेरे माता पिता और मेरे दुनों बच्चे, बच्चों के हैं बच्चे दिली में पैदा हुए थे, अस्पटाल में पैदा हुए थे मुनिस्पैलिटी का सर्टिफिकेट है उनका बाकि चारों के पास नहीं है हमारे पास वो सर्टिफिकेट जो ये मांग रहे हैं तो क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री के पूरे परिवार को डिटेंशन सेंटर में भेज दिया जाएगा मनीज जी के पास नहीं है अभी इनों ने बताया सतिंदर जैन के पास है इनके पास भी नहीं है गुपाल जी आपके पास है गौतम जी आपके पास है इमरान खान है केलाज जी पूरी कैबिनेट के पास नहीं है पूरी कैबिनेट क्या पूरी दिल्ली की कैबिनेट डिटेंशन सेंटर में जाएगी आप से पूछना जाता हूँ स्पीकर साफ आपके पास अगर पूरे मेरे हमारे इतने विधायक हैं जिसके पास है एक नट इमानदारी से कल में रागा से पूछा था इसके पास है बता रहा था किसी जिसके पास है विपक्ष समेथ जिसके पास सरकार द्वारा जारी किया गया जनम परमान पत्र है अपनी नागरिक्ता साबित करने के लिए जरा हाथ खड़ा कर दो एक दो तीन चार पांच छे जात आठ नो है दस यह नहीं जलेंगा वह नहीं चलेगा वह नहीं चलेंगा वह नहीं चलेंगा के पास जनम प्रमान पत्रनियां थीलिए कि हम इस देश के नागरिक हैं। झाल झाल